अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग और कैसा जा रहा है आप लोगों का दिन? अभी शाम का टाइम है और हम लोग ग्रॉसरी लेने जा रहे हैं छोटी मोटी। मैंने सोचा इधर छाँव में आके खड़ी होती हूँ, वेट करती हूँ गाड़ी के आने का। तीन चार मिनट गुजर गए, गाड़ी नहीं आई। मैंने सोचा जाके देखती हूँ हो क्या रहा है, इतना टाइम क्यों लगा रहे हैं ये लोग। जाके देखा है तो पता चला है गाड़ी की छोटी मोटी सी सफाई हो रही थी। तो मैंने सोचा मैं खुद भी हाथ बटा देती हूँ। फ्रंट पे हमेशा मैं बैठती हूँ तो मेरी साइड का मैट है ये, जिसको मैं अभी झाड़ूंगी। मिट्टी थी इसके ऊपर, बेहतर है बंदा साथ साथ ही साफ़ कर लेना, उससे ये होता है कि इतना पाइल नहीं होता है गंद। साथ साथ साफ़ करना ज़्यादा बेहतर है। और हम लोग थोड़ी ज़्यादा ही केयर करते हैं, इतना मतलब गंद नहीं मचाते हैं गाड़ी के अंदर। थोड़ी सी गंदी भी हो रही थी, सामने वाला स्पेशली जो शीशा होता है ना, ये गंदा हो रहा था, इस पर काफ़ी ज़्यादा डस्ट थी। तो इसको भी उतर के बस हम लोगों ने अभी पानी थोड़ा सा ऊपर बोतल से जो है वो किया है और ये ऐसे साफ़ कर दी है। हम लोग जा रहे हैं छोटी मोटी चीज़ें लेने, जैसे कि मैंने आपको बताया है, इलेक्ट्रीशियन के भी जाना है, उसको एक्सटेंशन देनी है। उसके अलावा बेकरी से थोड़ा सा ब्रेड और कुकीज़ ये वो शाम की चाय के लिए लेनी है। बाकर खानी का मेरा बहुत दिल है, तो बाकर खानी भी लेने का दिल था, मगर हम ले नहीं पाए क्योंकि वो थोड़े से दूर मिलती है और यहाँ पे इतनी फ्रेश थी नहीं, तो हमने फिर ड्रॉप ही कर दी जिधर हम जा रहे थे। अच्छा, एक्सटेंशन मेरे रूम की ख़राब हो गई है, उसके स्विच का थोड़ा सा इशू है। दो तीन इलेक्ट्रीशियंस को हमने दिखाया है और बिलीव करें, मतलब एक सिंपल सी चीज़ है ना, एक्सटेंशन क्या है, उसमें कुछ ऐसी चीज़ तो है नहीं और हमें भी पता है उसका इशू है क्या, मगर तीनों के बंदों ने ना हमें डिफरेंट रीजंस बताई हैं कि इसमें ये मसला है, इसमें ये मसला है, इसमें ये मसला है। अब पता नहीं कौन ऑनेस्ट है और कौन बेईमानी कर रहा है या किसको अंदाज़ा सही से है या नहीं है। खैर, हमने एक्सटेंशन शॉप वाले को दे दी थी जिन्होंने मतलब मसला बताया था, क्योंकि हमें पता था उसकी तार का इशू है, तो हमने एक्सटेंशन दे दी थी। मगर बहुत ही अनएक्सपेक्टेड था कि कोई इतनी छोटी सी चीज़ के लिए क्यों गलत बात बोलेगा। और मैं सबसे पहले जो है वो thank you करना चाहूँगी उन मेंबर्स का जिन लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया। बहुत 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 शुक्रिया आप लोगों का। और उन लोगों ने मुझे स्पेशली इंस्टाग्राम पे मैसेज किया है और स्क्रीनशॉट सेंड किए हैं, तो मैं बहुत thank you करूँगी आप लोगों का। और जिन लोगों ने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है ना, आप लोग भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, क्योंकि मुझे सब्सक्राइबर्स की ज़रूरत है। मुझे इस मंथ का अपना टू थाउजेंड का टारगेट अचीव करना है। उसके अलावा ये मेरा इंस्टाग्राम का हैंडल है, तो आप लोग इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लें। और अभी हम लोग जा रहे हैं बेकरी, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया सुबह हम लोग बर्गर्स बनाते हैं ना, उसके लिए बंस ख़त्म हो चुके थे और साथ में ब्रेड भी नहीं थी घर पे। तो बहरहाल मैं इधर डायरेक्शन गाइड कर रही हूँ। मैं हमेशा से बहुत अच्छी हूँ डायरेक्शंस को लेके, मतलब अगर मैं किसी भी रास्ते से एक से दो बार, मैक्सिमम दो बार गुजर जाऊँ तो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रास्ता बहुत अच्छे से याद रहता है और ये हमेशा से है। तो यहाँ पे मैं गाइड कर रही हूँ बड़े मज़े से <laughs> डायरेक्शंस। मेरी अम्मी इतनी अच्छी नहीं है डायरेक्शंस को लेके, पता नहीं क्यों, क्या वजह है। बहरहाल अभी जो है हम यहाँ पे बेकरी पर आए हैं। मैं गाड़ी में ही बैठी हुई हूँ, मैंने अम्मी को कहा आप जाके ले आए, क्या मैं साथ में जाऊँ आपके, एक ब्रेड ही और थोड़े से बर्गर के बंस लेने हैं, उसके लिए मैं क्या उतरूँ। तो मैं बस ये बाहर बैठी हुई आप लोगों को दिखा रही हूँ और अम्मी गई भी अंदर। अभी बहरहाल रात हो चुकी है तो हम लोगों का बहुत दिल था काफ़ी दिनों से pizza खाने का, तो हम लोग इस जगह पर आए हैं। इस जगह का नाम है चीज़ियस और बिलीव करें मैंने pakistan में इतने मज़े का pizza नहीं कभी भी खाया जितना इस जगह पर है। बहुत अच्छी जगह है, मुझे पसंद क्यों है इनके फ्लेवर्स। मेन चीज़ जो होता है वो जायका होता है और इनका जायका बहुत अच्छा है, इनके pizza का बहुत अच्छे, मतलब सही। अच्छा, अंदर इन लोगों ने ऐसे सजाया हुआ भी था, तो हमने इनको कहा कि मतलब बलून्स इन्होंने लगाए हुए थे ऑलरेडी, मेरे ख्याल से इन लोगों ने डेकोरेशन की हुई है कुछ सेलिब्रेशंस के लिए और ये वो, तो हमने कहा हम खाली है तो हम भी बलून्स वाली साइड पे ही बैठ जाते हैं। स्टाफ इनका बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा, और मतलब मुझे बहुत अच्छा लगा। क्या इनका एम्बियंस हर चीज़ में फुल फुल फुल, और कोई पेड प्रमोशन नहीं है। मैं गई हूँ, मुझे अच्छा लगा, मैं इसलिए आप लोगों को सजेस्ट कर रही हूँ। आप लोगों का अगर दिल चाहे तो आप आ सकते हैं। ये इनका मेन्यू कार्ड है, मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। और ये यहाँ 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 इनकी फ्रेंचाइज हैं, मतलब डिफरेंट सिटीज़ में इस इन इन जगहों पर है। तो बहरहाल अभी pizza आने का टाइम हो चुका है और आप बिलीव करें pizza इतने मज़े का था मैं बता नहीं सकती। मैं एडिट कर रही थी वीडियो और मुझे भूख लगी थी लिटरली, <laughs> मेरा दिल चाह रहा था मैं pizza खाऊं। अच्छा, हम लोग माशाल्लाह जो थे टेन टू इलेवन पर्सन्स थे और हमने दो pizza मंगवाए थे। ये वाला यूरो फ्लेवर था जो अभी आप देख रहे हैं और जो दूसरा है वो क्राउन क्रस्ट है और बहुत अच्छा था। हम टेन टू इलेवन पर्सन थे, उसके बावजूद भी दो स्लाइसेस हम घर लेकर आए हैं, आप बिलीव करें। अच्छा, साथ में हमने इनकी दो चिकन के पीसेस भी मंगवाए थे, हमने सोचा उसको भी ट्राई कर लें। यूरो जो था फ्लेवर में मतलब ऐसा है कि मिर्चें कम हैं थोड़ा सा, मतलब जैसे कि मेरी अम्मी है मिर्च कम खाती हैं, नमक कम खाती हैं, उनके लिए परफेक्ट है। हम लोग थोड़ा स्पाइस ज़्यादा खाते हैं तो हम लोगों ने ये क्राउन क्रस्ट मंगवाया और इसके ऊपर जो ये सॉस है, पता नहीं मायो गार्लिक है या क्या है, मगर सॉस जो है वो आउट ऑफ दिस वर्ल्ड है। मुझे बहुत पसंद है इनकी ये सॉस, स्पेशली इनका ये वाला pizza बहुत अच्छा था और हम लोगों को बहुत मज़ा आया यहाँ पे जाके। अच्छा, पिज़्ज़ास के अलावा जो है हमने दो चिकन के पीसेस मंगवाए थे और वो चिकन के पीसेस भी बहुत अच्छे थे। अच्छे इन द सेंस कि ऑयली नहीं थे। ये होता है ना कि आप चिकन को तोड़ते हैं तो ऑयल आता है, ऑयल नहीं था क्योंकि ऑब्वियसली फ्राई चीज़ों में ऐसा होता है, मगर ट्रस्ट मी नहीं था। बहुत अच्छा इन्होंने ये चिकन के पीसेस यानी कि ब्रोस्ट भी बहुत अच्छे बनाए हुए थे। तो अभी आप कह सकते हैं कि खाना खुल गया है और हम लोग खा रहे हैं और बस एडिटिंग करते हुए जो मुझे भूख लगी है ना, मैं नहीं बता सकती हूँ आप लोगों को। मेरा दिल किया है कि मैं दोबारा जाऊँ और दोबारा खाऊँ। अच्छा, मैंने आपको इनके एम्बियंस के भी बारे में बता दिया, इनके स्टाफ के भी बारे में बता दिया जो कि बहुत अच्छा है, दोनों चीज़ें। मगर सबसे बड़ी बात कि बजट फ्रेंडली भी है। चीज़ियस नाम है इसका, तो अगर आप लोग जाना चाहें तो ज़रूर जाइएगा। अभी हम लोग माशाल्लाह से हैं, घर वाले खाना खा रहे हैं, साथ में बातें कर रहे हैं और pizza बहुत एंजॉय किया हम लोगों ने। मेरी अम्मी को टू बी ऑनेस्ट इतना pizza पसंद नहीं है। चिकन पीस जो थे वो उन्हीं के लिए मंगवाए थे, मगर उन्होंने चिकन को मतलब इतना नहीं खाया जितनी शौक से उन्होंने pizza को खाया है। ये वाला यूरो फ्लेवर था जिसमें स्पाइस कम थी, तो स्पेशली उनको जो है वो यूरो फ्लेवर बहुत अच्छा लगा। और यहाँ पे मैं चिकन का पीस ट्राई कर रही हूँ जिसके बारे में मैंने आपको बताया है, जो कि बहुत अच्छा था। तो चिकन का पीस भी बहुत अच्छा था। और ये है चीज़ियस नेम है जिस जगह पर हम आए थे, तो आप लोग आना चाहें ज़रूर आइएगा। और बस यहाँ पे मैं vlog एंड करती हूँ। दुआओं में आप लोग ज़रूर याद रखिएगा और बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का vlog देखने का। उन लोगों का भी बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने मुझे इतना सपोर्ट किया है अभी तक और मुझे सब्सक्राइब करें, जिन्होंने नहीं किया वो भी सब्सक्राइब कर लें। और उसके अलावा अल्लाह हाफिज़।